Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे गिद्धा या फिर जागो का shirt बनाना। तो इससे पहले मैंने लहंगे की और दुपट्टे की वीडियो जो है वो अपलोड की थी। तो मुझे बहुत से कमेंट्स आए कि मैम आप ये जो shirt है, हैवी shirt बनती है गिद्धे जागो की, उसकी भी वीडियो अपलोड कीजिए। तो आपकी डिमांड पर ये मैंने shirt दोबारा से बनाई है और उसकी वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखिए और ये हैवी है तो ये वीडियो थोड़ी लंबी होगी। अगर आपको सीखनी है तो आप फुल वीडियो देखिए, तो सीखिए कि कैसे मैंने इतनी आसानी से ये बिल्कुल परफेक्ट गिद्धा या जागो वाला जो suit है उसको घर में ही क्रिएट किया है। तो बहुत ही ब्यूटीफुल ये हैवी suit है, आप वैसे भी इसको वेयर कर सकते हैं। तो चलिए सीखते हैं इसकी cutting and stitching. तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये सबसे पहले तो मेरे पास ये परी सिल्क का फैब्रिक है। तो ये पार्टी वेयर फैब्रिक होता है, बहुत ही ब्यूटीफुल सा ये शाइनी फैब्रिक है। तो ये 2.5 मीटर है मेरे पास। तो इसको मैंने 4 फोल्ड करके बिछा रखा है और बंद साइड मेरी खुद की तरफ है और ओपन साइड मैंने दूसरी तरफ रखी है। और ये इसकी मेजरमेंट है, लेंथ 42 इंच, तीरा 7 इंच होगा, चेस्ट का साइज़ इसका 36 है और कमर का जो साइज़ है वो 32 एंड हिप साइज़ 40 है। और जो बाजू है वो 16 इंच लंबी और 5.5 इंच इसकी मोहरी होगी। तो ये इसकी मेजरमेंट है, लेकिन आपने अपनी मेजरमेंट के अकॉर्डिंगली इसको कट करना है। आप लिखकर अपनी मेजरमेंट को रख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि कैसे हमें इसकी cutting करनी है। तो ये मैंने नीचे का जो फैब्रिक है वो तो बिछाया हुआ है और ये lining wali kurti है, तो इसलिए इसकी जो lining है उसको भी हम सेम वैसे ही 4 फोल्ड करके अच्छे से सेट करके बिछा लेंगे। और जो दोनों पार्ट्स हैं lining और फैब्रिक का, उन दोनों की जो बंद साइड है वो अपनी तरफ हमें रखनी होगी जहाँ पे हम खड़े हैं cutting के लिए, और ओपन साइड दोनों की एक ही तरफ रखनी है, ऑपोजिट साइड। तो बिल्कुल अच्छे से सेट करना है ताकि बिल्कुल किनारी से किनारी इसकी मिल जाए। स्पेशली जो हमारी बंद साइड है उधर से बिल्कुल इक्वल होना चाहिए फैब्रिक और ऊपर से भी। तो 42 इंच इसकी लेंथ है। तो ये देखिए, ये मैं लेंथ पे मार्क करूंगी सबसे पहले 42 पर और 2 इंच एक्स्ट्रा रखूंगी नीचे जो कि फोल्डिंग में आ जाएगा हमारा। तो ये दोनों लाइंस हम ड्रॉ कर लेंगे, एक 42 इंच पे और एक 44 इंच पे। तो ये सबसे पहले हमने इसकी लेंथ निकाल ली है।
तो lining का फैब्रिक थोड़ा छोटा ही होता है, lining shirt से थोड़ी छोटे साइज़ की ही लगानी चाहिए। तो अब हम करेंगे इसकी ऊपर से अच्छे से cutting. तो आप बड़े ध्यान से देखिए। तो सबसे पहले हमें तीरे का नाप लेना होगा, जो कि हमारा 7 इंच तीरा है। तो हमें 7.5 यहाँ से रखना होगा, क्योंकि आधा इंच हम रखेंगे सिलाई में जाने के लिए। तो 7.5 पे मैंने मार्किंग की है, 7 इंच हमारा तीरा है। अगर 7 इंच हमारा तीरा है तो 7 इंच ही हमें आर्म होल रखना होगा। ये देखिए, ये भी मैंने यहाँ से 7 इंच ही लिया है। तो यहाँ से हम ये लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो अब हम ये देखिए यहाँ से लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए, अब हमें यहाँ से भी 7 इंच पे एक मार्किंग करनी होगी। ये भी मैंने 7 इंच पे मार्किंग कर दी है, जो कि कमर की होगी हमारी। और उससे नीचे हम ये देखिए यहाँ से, वैसे तो 14 इंच रखना चाहिए, लेकिन मैं यहाँ पे 16 इंच रखूँगी, क्योंकि थोड़ा नीचे हम इसकी वो जो स्लिट्स हैं वो रखेंगे, क्योंकि ये गिद्धा या जागो वाला shirt है इसलिए। ये देखिए एक 7 इंच पे मार्किंग आ गई है और एक 9 इंच पे आई है। तो ये 3 मार्किंग लगानी बहुत ज़रूरी है। तो अब हम चेस्ट का साइज़ लेंगे। हमारा 36 साइज़ है चेस्ट का। तो अगर 36 है हमारा साइज़ तो हमें इसका चौथाई हिस्सा लेना होगा, जो कि 9 आता है। क्योंकि ये 4 फोल्ड बिछा हुआ है तो हम इसका चौथाई हिस्सा ही लेंगे। तो अगर 36 इंच है तो हमें यहाँ से 9 इंच पे मार्किंग करनी होगी। और एक मार्किंग मैंने 2.5 इंच पे कर दी है, क्योंकि ये हमारा मार्जिन में जाएगा। और अब हम कमर का लेंगे। ये 32 इंच है कमर, तो इसका जो चौथाई भाग है वो होगा 8 इंच। तो उसका भी हम यहाँ से 8 इंच पे एक मार्किंग लगाएंगे और एक 2.5 इंच पे 8 इंच से 2.5 इंच बढ़ा के लगा देंगे। ये दो मार्किंग हम यहाँ पे भी लगा देंगे। 2.5 इंच जो हमने फैब्रिक बढ़ाया है वो हमें मार्जिन के लिए चाहिए होगा। और जो हिप है वो 40 साइज़ है, अगर 40 है तो उसका चौथाई 10 होगा, तो 10 पे मार्किंग करेंगे और एक 2.5 इंच बढ़ा के फिर से करेंगे। ये दोनों मार्किंग हमारी हो गई हैं, सिलाई की भी और मार्जिन की भी। और अब हम इनको ऐसे मिला देंगे। ये सबसे पहले तो हम जो इनर हमारी जो है, जो कि सिलाई जहाँ पे आएगी वो मिलाएंगे, और उसके बाद ये जो मार्जिन के लिए हमने 2.5 इंच पे रखी है ये लगाएंगे। ये दोनों निशानियाँ हमें इकट्ठी ही लगा देनी होंगी। तो ऐसे kurti cutting करने से बिल्कुल परफेक्ट आती है। 1 इंच की मार्किंग करके यहाँ से हम गोलाई दे देंगे। लेकिन ये बैक का है हमारा, तो फ्रंट की cutting थोड़ी डिफरेंट होती है। उसके लिए भी हम 1 इंच अंदर की ओर लेंगे और स्केल की हेल्प से ये जो लाइन है ये इधर की ओर ड्रॉ कर देंगे।
तो यहाँ से भी हम गोलाई दे देंगे। ये हमारा जो फ्रंट का है आर्म होल वो हो गया। तो ये दोनों आर्म होल जो हैं वो अलग अलग होते हैं, इससे परफेक्ट फिटिंग आती है। और ये यहाँ से हम इसकी सीधी कर देंगे लाइन यहाँ से ड्रॉ करके। तो ये हमारी अच्छे से kurti की ड्राफ्टिंग हो गई है। तो अब हम मार्किंग के ऊपर cutting कर देंगे। ये देखिए नीचे वाली जो लाइन है जो कि मैंने बढ़ा के लिया हुआ फैब्रिक, वहाँ से कट करना है। बाकी का जो है ये फोल्डिंग में आ जाएगा इतना पीस। तो अब हमें बाहर वाली जो लाइन है वो कट करनी है, अंदर वाली नहीं करनी है। और ये भी अंदर वाली हमें कट नहीं करनी है, बाहर वाली करनी है, क्योंकि आगे और पीछे दोनों पल्ले हमारे पास हैं अभी। तो अभी हम ये पीछे वाली ही लाइन जो है वो कट करेंगे, आर्म होल की भी। तो ये जो मार्जिन वाली लाइन है उसको हम कट कर देंगे। ये भी लाइन बिल्कुल सीधी कट कर देंगे। तो ये ऑलमोस्ट हमारी kurti की परफेक्ट cutting हो चुकी है। अगर आप ऐसे cutting करते हैं तो बहुत ही प्रॉपर फिटिंग वाली kurti हमारी बनती है। यहाँ से आधा इंच नीचे की ओर मोढे की तरफ गिरा देंगे, कंधे की ओर। और ये दोनों पार्ट्स हमारे अलग अलग हो चुके हैं। अब हम पीछे का पार्ट निकाल देंगे, shirt का भी और lining का भी। ये देखिए shirt का भी और lining का भी मैंने निकाल दिया है। तो अब जो फ्रंट के जो पार्ट हैं उनको हम अच्छे से पहले बिछा लेंगे, सेट कर लेंगे, नीचे का फैब्रिक भी और ऊपर lining वाला फैब्रिक भी। अच्छे से बिल्कुल फैब्रिक को इक्वल करते हुए, सेट करते हुए हम जो फ्रंट का आर्म होल है उसकी भी cutting कर देंगे। ये ध्यान रखना है कि फ्रंट की आर्म होल cutting करने से पहले हमें बैक का पार्ट जो है वो निकाल देना है। तो ये हमारा फ्रंट साइड हो गया। ये हम लिख लेंगे lining पे भी और फैब्रिक के पे भी, ताकि सिलाई के टाइम जो है हमें वो दिक्कत ना कोई आए। और ये जो पीछे के हैं बैक के पार्ट हैं वहाँ पे भी हम बैक का लिख लेंगे। तो ये हमारी shirt की तो cutting हो चुकी है। अब हम स्लीव्स की करेंगे। ये 4 फोल्ड फैब्रिक मैंने बिछा रखा है जो बचा हुआ है। तो 16 इंच लेंथ होगी हमारी स्लीव्स की। ये देखिए यहाँ से 16 इंच टोटल इसकी लेंथ होगी। तो थोड़ा सा बढ़ा के हम 2 इंच बढ़ा के लेंगे, क्योंकि ये आएगा सिलाई में जो अंदर की ओर हम फोल्ड करेंगे उसके लिए फैब्रिक होगा। तो ये हम दोनों लाइंस जो हैं उनको ड्रॉ कर देंगे। तो अब फ्रेंड्स, अब ऊपर ये देखिए ओपन साइड दूसरी तरफ है, तो अब हमें यहाँ से 3 इंच ऊपर से लेना होगा। यहाँ पे भी हम एक लाइन ड्रॉ कर देंगे।
तो ये देखिए, अब हम यहाँ से कम से कम 9 इंच हमें फैब्रिक चाहिए होगा। अगर 7 इंच हमने आर्म होल रखा है तो 9 इंच हमें चाहिए होगा। और यहाँ से हम लेंगे 6 इंच, क्योंकि 5 इंच अगर हमारा मोहरी है बाजू की तो हमें 6 इंच लेना है। और यहाँ से हम शेप दे देंगे बाजू की। ऐसे शेप देने से बिल्कुल परफेक्ट फिटिंग की हमारी बाजू तैयार होती है। और इस लाइन को हम मिला देंगे, ये देखिए ऐसे। तो ये हमारी बाजू की ड्राफ्टिंग हो चुकी है। और अब हम मार्किंग, जहाँ पे हमने मार्किंग की है वहाँ से इसको कट कर देंगे। तो ये स्लीव्स की भी cutting हो चुकी है। इसकी फ्रंट की जो cutting है वो हम shirt जब रेडी करेंगे तभी करेंगे। तो ये हमारी shirt की जो cutting है वो बहुत आसानी से हो चुकी है। तो हैं इसका नेक, तो ये यू शेप गले जो हैं उसके पैटर्न मैंने लेके रखे हैं। ये ऐसे ही cutting वाले पैटर्न हमें मिल जाते हैं। ये स्टिक होते हैं, एक तरफ से ये थोड़ा हार्श होता है और एक तरफ से शाइनी। जो शाइनी पार्ट होता है उस पर गम लगी होती है। तो शाइनी पार्ट को हम फैब्रिक की ओर रखेंगे। फैब्रिक नीचे से सीधा होना चाहिए और शाइनी पार्ट जो है उसको फैब्रिक की ओर रख के तो गरम प्रेस से हम इसको स्टिक कर देंगे। बहुत आसान होता है। गरम प्रेस सिर्फ हम गले के पैटर्न पे घुमाएंगे तो ये चिपक जाएगा। तो ये देखिए, ये दोनों मैंने गले जो हैं वो स्टिक करके रखे हुए हैं। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि कैसे lining वाली कुर्ती में हमें ये अटैच करने हैं। तो सबसे पहले तो हम ये देखिए इसको बिल्कुल सेंटर में कट लगा लेंगे, दोनों जो है हमारे आगे और पीछे का गला। तो ये बहुत से पैटर्न में गले मिलते हैं। अगर आप किसी डिज़ाइन का लेना चाहते हैं तो बहुत से इसमें डिज़ाइंस आते हैं। तो ये देखिए, ये मेरी जो kurti है उसका फ्रंट पार्ट है। तो ये देखिए बहुत ही परफेक्ट तरीके से इसकी मैंने cutting की है और इसकी cutting का वीडियो भी मेरे चैनल में अपलोड हो चुका है। तो ये फ्रंट पार्ट है। तो अगर आपको cutting का भी वीडियो देखना है तो आपको डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक मिल जाएगा, तो आप आराम से जाके देख सकते हैं। इसकी stitching का भी अलग से वीडियो मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम lining बिछाएंगे और lining के ऊपर shirt का सीधा फैब्रिक बिछाएंगे। सीधा जो साइड है वो ऊपर की ओर आना चाहिए, नीचे lining और shirt का सीधा फैब्रिक। तो इनको अच्छे से सबसे पहले हम सेट करके रख लेंगे। बिल्कुल जो lining है और जो shirt का पीस है ये बिल्कुल इक्वल आने चाहिए। इस हिसाब से हमें इसको सेट करना है। तो अगर आप चाहें तो आप सिलाई भी लगा सकते हैं, तो लेकिन मैं यहाँ साइड पे पिंस लगा रही हूँ ताकि हमारी जो lining है वो नीचे से हिले नहीं। तो दोनों और हम इसके पिंस लगा लेंगे।
तो ये देखिए, ये दोनों और मैंने सेट करके पिन्स लगा ली हैं। तो अब बड़े ध्यान से देखिए कि हमें कैसे lining वाली कुर्ती में परफेक्ट तरीके से गला बनाना है। तो ये जो गले का पैटर्न है इसको हम उल्टा रखेंगे, जो टिकन वाली साइड है वो ऊपर की ओर आनी चाहिए। तो स्टिच करने से पहले इसमें भी हम सेंटर में कट लगा लेंगे, shirt का जो पार्ट है उसमें भी कट लगा लेंगे और एक कट हमारे ये गले के पैटर्न में लगा हुआ है, तो इससे हमारा जो गला है वो बिल्कुल सेंटर में ही अटैच होगा। तो अच्छे से हम सबसे पहले सेट करेंगे। ये देखिए, नीचे lining है, ऊपर सीधा फैब्रिक और उसके ऊपर उल्टा गले का पैटर्न है। आपको भी ये ऐसे ही सेट करना है बहुत ध्यान से। तो इसके सेंटर में एक कच्ची सिलाई लगाएंगे सबसे पहले, ताकि जो lining है वो नीचे से हिले नहीं और हमारा जो गला है वो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से सेंटर में ही अटैच हो। तो बहुत ही ध्यान से हम ये सेंटर में सिलाई लगाएंगे। तो किसी भी कुर्ती का जो गला है वो बहुत इम्पॉर्टेंट होता है, क्योंकि गले से ही कुर्ती की जो stitching का पता चलता है कि कितने अच्छे प्रॉपर तरीके से इसकी stitching की गई है। तो इसलिए बुटीक से सिलवाते हैं सब। तो बाकी कुर्ती तो स्टिच करना बहुत आसान होता है, तो गले की ही मेन बात होती है। तो अब हम जो ये गले की सिलाई है ये सारी टिकन के ऊपर नहीं लगाएंगे, टिकन के बिल्कुल साथ साथ ये सिलाई हमारी आनी चाहिए और उसी शेप में आनी चाहिए जिस शेप में हमारा ये गला है। तो ये देखिए, जैसे जैसे गला हमारा डिज़ाइन है वैसे वैसे हम मशीन को टर्न करते जाएंगे और ये बिल्कुल टिकन के साथ साथ सिलाई लगा देंगे। बहुत आराम से, बहुत ध्यान से हमें ये सिलाई लगानी है, ताकि जो तीनों फैब्रिक हैं, जैसे कि नीचे सबसे नीचे lining वाला फैब्रिक है, उसके ऊपर shirt का फैब्रिक है जो मैंने सीधा बिछाया है, और उसके ऊपर हमारा ये जो है गले का पैटर्न है, ये तीन फैब्रिक के ऊपर सिलाई आएगी। तो बहुत ही अच्छे से मैनेज करते हुए ये हमें सिलाई लगानी होगी। तो अगर ये सिलाई ध्यान से लग जाती है तो हमारा गला जो है वो बिल्कुल प्रॉपर फिनिशिंग से रेडी हो जाता है। तो अब हमें क्या करना है, ये देखिए इसको अच्छे से बिछाकर, ये देखिए lining भी बिल्कुल साथ में ही अटैच हो गई है। तो अब हम इसको अच्छे से बिछाएंगे और जो इसका अंदर का फैब्रिक है उसको उसी शेप में, यू शेप में ही कट कर देंगे। आधे इंच का मार्जिन रहने देंगे जहाँ पे हमने सिलाई लगाई है, सिलाई से आधे इंच का मार्जिन छोड़ के बाकी का फैब्रिक जो है वो हम कट कर देंगे।
और ये फैब्रिक कट करने के बाद एक और सबसे इम्पॉर्टेंट जो है बात वो है कि हमें कोई सा भी गला अगर बनाना है तो उसमें कट ज़रूर लगाने हैं छोटे छोटे। ये देखिए, ये कट सिलाई नहीं कटनी चाहिए। तो सारी जो गले की हमारी शेप है, चाहे वो यू शेप है या फिर कोई भी पैटर्न है, तो हमें ये कट ज़रूर लगाने हैं। अगर हम कट नहीं लगाएंगे तो जब हम इसको टर्न करेंगे अंदर की ओर तो इसमें खींच पड़ेगी और झोल आएगा। और अगर आप सफाई से बनाना चाहते हैं और इसको आसानी से टर्न करना चाहते हैं तो हमें कट ज़रूर लगाने हैं। और अब जो बाकी का बड़ा हुआ फैब्रिक है उसको हम ये टिकन का जो पैटर्न है इसके ऊपर ओवरलैप करते हुए सिलाई लगा देंगे सारे गले में। ये देखिए, इसको हम ओवरलैप करते हुए सारी सिलाई लगा देंगे। जैसे जैसे गले की शेप है वैसे वैसे ओवरलैप करते हुए ये सिलाई लगाएंगे। इससे जब हम हैंड स्टिच करेंगे, तुरपाई करेंगे तो बहुत आसानी होगी और वैसे भी गले में बहुत सफाई आएगी। तो ये सिलाई भी लगानी बहुत इम्पॉर्टेंट होती है। तो देखिए कुछ ऐसे हमारा गला बनके रेडी हुआ है। तो कितनी आसानी से ये गला अंदर की ओर टर्न हो गया है, बिल्कुल भी खींच नहीं पड़ी क्योंकि हमने इसके अंदर कट लगाए हैं, उसकी वजह से ये आसानी से टर्न हो गया है। तो ये दूसरा भी जो है गला वो उसको भी सेम प्रोसीजर से ही हम अटैच कर लेंगे, क्योंकि ये भी यू गला था तो मैंने इसकी अलग से वीडियो नहीं बनाई। आपको पता है जैसे कि हमने ये गला अटैच किया है उसी तरह से ही हम दूसरा गला भी अटैच कर लेंगे। तो देखिए कितनी फिनिशिंग से ये हमारा रेडी हुआ है। तो अब हमें हैंड स्टिच करने में बहुत आसानी होगी और बहुत फिनिशिंग से सफाई से ये गला बन जाएगा। तो देखिए कुछ ऐसे सफाई से ये अंदर की ओर टर्न हो गया है। तो ऐसे गला बनाना बहुत आसान भी होता है और बहुत फिनिशिंग से बनता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक और सीक्रेट बताती हूँ। अगर आप lining वाली कुर्ती बना रहे हैं तो lining वाली कुर्ती के लिए हमें ऐसे सिलाई नहीं लगानी है कंधे की। ये देखिए मोस्टली ऐसे ही लगा देते हैं सिलाई, जिससे कि बिल्कुल भी फिनिशिंग नहीं आती है। तो इसका मैं सीक्रेट आपको बताती हूँ। lining को दोनों साइड की जो है उसको हमें अंदर की ओर खोल देना है, गले की ओर खोल देना है। इसको ऐसे हमें बिछाना है और जो ऊपर का पार्ट है वो उल्टा बिछाना है, नीचे का सीधा है और ऊपर का हमें उल्टा रखना है। ये देखिए ऊपर का उल्टा है। तो बिल्कुल सिलाई जो है हमारी गले की वो सिलाई से सिलाई मिलानी है हमें। तो जो साइड है वहाँ पे एक्स्ट्रा फैब्रिक बढ़ भी जाए तो कोई बात नहीं, हम कट कर देंगे, लेकिन गले की जो है वो सिलाई से बिल्कुल सिलाई मिलनी ही चाहिए, तभी हमारे गले में अच्छे से फिनिशिंग आएगी। तो इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे, डबल सिलाई लगा देंगे।
ये देखिए, अगर हम कंधे की ऐसे सिलाई लगाते हैं तो एक तो बहुत ही फिनिशिंग आती है और एक हमें जो कंधे की सिलाइयाँ हैं उसको इंटरलॉक नहीं करवाना पड़ता, इंटरलॉक से थोड़ी सी खींच पड़ जाती है। तो इसके लिए हमें इंटरलॉक भी नहीं कराना होगा क्योंकि अंदर की ओर भी बिल्कुल सिलाई नहीं आएगी, ये गुम सिलाई की तरह हो जाएगी। तो ये डबल सिलाई हमने लगा दी है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ, दिखाती हूँ कि कितनी फिनिशिंग से हमारा जो कंधे का ये है सिलाई वो रेडी हुई है। अब हम इसको सारे को खोलेंगे और lining वाला पार्ट जो है वो अंदर की ओर कर देंगे। ये देखिए दोनों तरफ सिलाई नहीं आई है, ये देखिए ऊपर भी नहीं और नीचे भी नहीं, ये अंदर की ओर सिलाइयाँ हो गई हैं, गुम सिलाई बन गई है। तो ये दोनों ओर की मैंने सेम ऐसे ही सिलाई लगा दी है। तो देखिए कितनी परफेक्ट तरीके से ये सिलाई गुम सिलाई बनी है, अंदर की ओर भी फिनिशिंग आई है। अब हमें कंधे की जो सिलाई है इसको इंटरलॉक नहीं करवाना पड़ेगा और बहुत जैसे बुटीक में फिनिशिंग से kurti तैयार होती है वैसे ही हमारी kurti बनके रेडी होगी। और ये जो ऊपर गले का पैटर्न है इसमें हम हैंड स्टिच करेंगे तुरपाई, तो बहुत ही फिनिशिंग से हमारी जो है ये kurti रेडी हो जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स कितनी सफाई से हमारा जो गला है वो बनके रेडी हो गया है।
तो अब हम लगाएंगे इसकी साइड की सिलाई। तो फिटिंग की मार्किंग मैंने की हुई है, तो आप भी फिटिंग की मार्किंग करके ही ये दोनों सिलाई लगाएं तो बिल्कुल परफेक्ट आपकी kurti की फिटिंग आएगी। तो ये देखिए यहाँ पे डबल सिलाई हम लगा देंगे फिटिंग की। तो ये थोड़ी स्लिट्स इसकी नीचे होती हैं क्योंकि घाघरे वाला होता है, तो उस हिसाब से मैंने इसकी cutting की है। तो जहाँ पर मार्किंग है वहाँ तक ही हम इसकी stitching करेंगे। तो ऐसे ही दोनों और हम ये सिलाई लगा के जो shirt है उसको कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए दूसरी साइड पे भी जहाँ पे हमने मार्किंग की है वहाँ पे इसकी सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए यहाँ से सिलाई दोनों और लग गई है। तो अब हम तैयार करेंगे इसकी बाजू। तो बाजू के लिए ये देखिए cutting करके मैंने फैब्रिक रखा है। एक फैब्रिक को हम लेंगे, उसको सबसे पहले हम फोल्ड करेंगे, थोड़ा सा फोल्ड करके एक सिंगल सिलाई लगा देंगे। इसकी जो स्लीव्स हैं उस पे भी गोटा पट्टी का काम होगा क्योंकि ये हैवी लुक की shirt बनेगी गिद्धा या जागो की। और ये देखिए सिलाई लगाने के बाद हम इस पे गोटा पट्टी यूज़ करेंगे।
तो ये गोल्डन कलर का गोटा पट्टी ही इस पे चलता है, जागो या गिद्धे के जो ड्रेस होती है उस पे। बहुत ही मतलब सस्ता होता है ये, कॉस्टली नहीं होता। तो ऐसे ये इसको पक्खी लेस बोलते हैं और इसको ये सिंपल लेस है चौड़ी वाली। तो हम नीचे से पक्खी लेस पहले रखेंगे जो फ्रिल वाली है और उसके ऊपर ही ओवरलैप कर देंगे दूसरी लेस को, ताकि एक ही सिलाई में हमारा ये कवर अप हो जाए। तो इसको अच्छे से सेट करते हुए एक सिलाई से ही हम ये दोनों लेस को अटैच कर देंगे। तो ये देखिए, ये एक लेस सिलाई से हमारी दोनों लेस जो हैं वो अटैच हो चुकी हैं। तो कट करके इसको हम बंद कर देंगे सिलाई। अब हम सिलाई को टर्न करेंगे क्योंकि एक सिलाई हमारी यहाँ पे भी आएगी गोटा पट्टी की इस साइड पे, तो यहाँ पे भी हम सीधी सिलाई लगा के इसको कंप्लीट कर देंगे। यहाँ से बंद कर देंगे ताकि ये निकले नहीं गोटा पट्टी हमारी। तो ये बाजू कुछ ऐसे रेडी होंगी। दोनों बाजू को हम ऐसे ही रेडी कर लेंगे, सेम एक ही प्रोसीजर से लेस लगाएंगे। और अब हम बाजू की जो फिटिंग की सिलाई है वो लगा देंगे। उसके लिए भी मैंने मार्किंग की हुई है मेजरमेंट के अकॉर्डिंग, तो उस मार्किंग के ऊपर हम डबल सिलाई लगा के ये बाजू जो है उसको कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमारी दोनों बाजू पे मैंने सिलाई लगा ली है, तो कुछ ऐसे बनके ये रेडी हो गई हैं। ये फुल स्लीव होती हैं क्योंकि ये गिद्धा जागो की shirt में फुल स्लीव्स ही अच्छी लगती हैं। तो अब हम shirt का सीधी साइड करेंगे, जहाँ पे हमारा ये फिटिंग का डीप कट लगा होता है, ये देखिए यहाँ पे लगा हुआ है, और यही सेम शेप हमें बाजू पे भी देनी होती है। तो इसको हम बिछाएंगे और 1 इंच के गैप पे ऐसे फ्रंट पे शेप दे देंगे, यहाँ से थोड़ा शाटेंगे। ये देखिए सिलाई की तरफ सिलाई है और बंद साइड जो है ऊपर की तरफ है, ये ध्यान रखना है। और बाजू सीधी हो और shirt उल्टी हो तब ही रख के हमें ये मार्किंग करनी है। तो इसको हम इसकी छटाई कर देंगे, कट कर देंगे। ये वाली cutting करने से बहुत ही परफेक्ट फ्रंट से हमारी kurti की फिटिंग आती है और झोल नहीं आता है बिल्कुल भी। ये shirt में भी होनी चाहिए और बाजू स्लीव में भी होनी चाहिए। तो अब हम ये देखिए सिलाई से सिलाई को नीचे से मिलाते हुए यहाँ से स्टार्ट करेंगे और सारी गुलाई में ये तीनों फैब्रिक लेते हुए, तीनों मीन्स की जो नीचे हमारा इनर है lining वो पार्ट और shirt का पार्ट और स्लीव का पार्ट, ये तीन पार्ट्स हो जाएंगे फैब्रिक के। ये तीनों को अच्छे से मैनेज करते हुए हम ये सारी बाजू की गोलाई में सिलाई लगा देंगे। तो ये ऑलमोस्ट हमारी सारी सिलाई जो है वो लग चुकी है।
ये हमारी एक बाजू जो है वो अटैच हो चुकी है। ये देखिए बहुत अच्छे से हमारी स्लीव अटैच हो चुकी है। सेम इसी प्रोसीजर से हम दूसरी ओर भी बाजू को अटैच कर लेंगे कट लगाते हुए फ्रंट का। तो ये मैंने अटैच कर दी हैं। अब हम इसको बहुत अच्छे से सीधा बिछाएंगे और इसकी जो स्लिट्स हैं उसको फोल्ड हम प्रेस की हेल्प से करेंगे तो बहुत फिनिशिंग आएगी। ये देखिए जितना फैब्रिक अंदर की ओर फोल्ड होना है उसको डबल फोल्ड करते हुए अच्छे से बिछा लेंगे और हल्की गरम जो प्रेस है उसको इसके ऊपर घुमाएंगे ताकि ये बैठ जाएं स्लिट्स। तो बहुत ही सफाई से हमारी ये स्लिट्स रेडी होंगी। तो सभी और पीछे और आगे का जो घेरा है वो सब ऐसे ही हम प्रेस की हेल्प से बिठा के और यहाँ पे पिंस लगा देंगे ताकि ये हिले नहीं जितना एरिया हमने फोल्ड किया है। और यहाँ से भी ये दूसरी ओर फोल्ड कर देंगे सेम ऐसे ही। तो सब तरफ हमें ऐसे ही प्रेस की हेल्प से फोल्ड करके इसको स्टिच करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने सिलाई लगा ली हुई है फोल्ड करके। यहाँ पे फ्रंट पे मैंने सिलाई ही लगाई है क्योंकि इसके ऊपर गोटा पट्टी का काम होगा तो इस पे हमें तुरपाई नहीं करनी है। पीछे का जो घेरा होगा उस पे हम तुरपाई ही करेंगे क्योंकि पीछे के घेरे पे गोटा पट्टी नहीं लगेगी। तो ये मैंने पैटर्न रेडी किया है, जिस हिसाब से मैं ये डिज़ाइन बनाना चाहती हूँ उसको आप पहले से ही रेडी करके रखिए। तो ज़रूरी नहीं ये डिज़ाइन, आपके माइंड में कोई भी डिज़ाइन आता है तो आप वो डिज़ाइन इस पर बना सकते हैं। तो उसके लिए आपको ये सबसे पहले पैटर्न जो है उसको ऐसे रेडी करना होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम गोटा पट्टी लगाते हैं। तो ये स्लिट्स से हम शुरू करेंगे। तो ये दोनों सेम वही लेसेस हैं जो हमने बाजू पे अभी लगाई थी। तो ऐसे ही ये देखिए, इसको सीधा उल्टा ज़रूर देखना है लेस का। तो ये जो पक्खी लेस उसको बोलते हैं, इसको इस हिसाब से लगाना है कि इसका जो कटवर्क है वो बाहर की ओर आना चाहिए। जो हमारी ये स्लिट है वो कटवर्क जो है बाहर की ओर निकलना चाहिए। इस हिसाब से सेट करते हुए दूसरी जो लेस है उसको ओवरलैप कर देंगे ताकि एक ही सिलाई से हमारी ये दोनों जो लेस हैं अटैच हो जाएं, सेम जैसे हमने बाजू पे लगाई थी। तो ये दोनों लेसेस को इकट्ठी को हम ये यहाँ पे साइड स्लिट पे लगा देंगे। तो सिंपल सिलाई से हमें ये लगा देनी है।
तो जहाँ से हमें कॉर्नर बनाना है, ये देखिए, ये अब हम कॉर्नर पे पहुंच गए हैं। सबसे पहले जो पक्खी लेस है उसको हम फोल्ड करके उसका बिल्कुल परफेक्ट सा कॉर्नर बनाएंगे और यहाँ पे एक पिन लगा देंगे ताकि ये हिले नहीं, क्योंकि ये दोनों हमने इकट्ठे ही कॉर्नर बनाने हैं। और अब ये जो चौड़ी वाली लेस है उसको भी बहुत सफाई से ओवरलैप करते हुए उसका भी कॉर्नर बनाएंगे। थोड़ा टाइम चाहे लगे, लेकिन इसको अच्छे से आप सेट कीजिए क्योंकि कॉर्नर बहुत ही अच्छे तरीके से बनना चाहिए, तभी ये shirt बनी हुई अच्छी लगती है। तो पिन को अब निकालते हुए ये हम स्टिच कर देंगे। अब हम ये देखिए इधर की तरफ टर्न करेंगे और इसको कॉर्नर को सेट कर देंगे अच्छे से सिलाई से। तो अब हम दूसरी ओर को मुड़ जाएंगे। तो बहुत परफेक्ट सा कॉर्नर निकालते हुए ये हम नीचे का जो घेरा है उस पे लगाएंगे लेस, सेम वैसे ही ओवरलैप करते हुए। तो बहुत आराम से, ध्यान से, सफाई से आप ये लेस लगाइए क्योंकि लेस वर्क ही मेन होता है ये गिद्धा या जागो की shirt में। तो अब हम दूसरा जो कॉर्नर है वहाँ पे भी सेम वैसे ही अच्छे से कॉर्नर बनाएंगे। सबसे पहले नीचे जो हमारी लेस है कटवर्क वाली पक्की लेस, उसका बनाएंगे, पिन लगा देंगे। और अब हम जो ऊपर चौड़ी वाली लेस है, ये देखिए चौड़ी वाली लेस का भी सेम वैसे ही कॉर्नर बनाएंगे सफाई से, जैसे हमने दूसरी ओर बनाया है, बिल्कुल इक्वल एक जैसे ही ये होने चाहिए। तो यहाँ से भी हम सिलाई लगा देंगे। पिन को निकाल लेना है ताकि हमारी सुई ना टूट जाए। तो अब ये साइड, दूसरी साइड की स्लिट हमारी आ गई, तो इस पे भी सेम ऐसे ही सीधी सिलाई लगा देनी है। अच्छे से सेट करते हुए दोनों लेसेस को, ये देखिए यहाँ से भी हम सीधी सिलाई लगा के ये लेस वर्क जो है वो स्लिट्स पे कंप्लीट कर देंगे। सबसे पहले हमें यही स्लिट्स पे बॉर्डर बनाना है। ये मैंने मार्किंग की है इसलिए कि दोनों तरफ बिल्कुल इक्वल एक ही जगह पे ये लेसेस आनी चाहिए।
जैसे हमने उधर जहाँ से स्टार्ट किया है उसके बिल्कुल सामने ये मार्किंग करके और वहाँ पे ही हमें ये लेस ख़त्म करनी है। तो अब हम टर्न करेंगे मशीन को। ये देखिए यहाँ पे ये चौड़ा है गोटा, तो इसके ऊपर एक और सिलाई लगेगी इसको अच्छे से बिठाने के लिए यहाँ पे। तो अब यहाँ पे सिंपल ये सारी सिलाई जो है वो हम लगा देंगे अच्छे से लेस को बैलेंस उसका करते हुए। ये देखिए यहाँ से थोड़ा टर्न होंगे कॉर्नर पे। तो अब हम ये सारी सिलाई जो है ऐसे ही कंप्लीट कर देंगे। कॉर्नर हमें बहुत सफाई से बनाने होंगे क्योंकि तभी ये shirt अच्छी लगती है। तो ये हमारी जो है स्लिट्स पे घेरे पे सारी लेस जो है वो अटैच हो चुकी है। और धागा हमें गोल्डन कलर का यूज़ करना होगा। नीचे हमें बिल्कुल जो shirt का हमारा जैसे वाइन कलर है वो मैंने डाला हुआ है नीचे बॉबिंग में, और ऊपर गोल्डन कलर यूज़ किया है क्योंकि अगर ऊपर भी हम वाइन कलर यूज़ करेंगे तो गोटा पट्टी पे वो नज़र आएगा। ये ज़रूर हमें ध्यान रखना है कि अगर हम गोल्डन गोटा अटैच कर रहे हैं तो ऊपर का धागा जो है वो गोल्डन ही होना चाहिए, तभी अच्छा लगेगा। तो ये हमने सारा घेरे पे लेस वर्क जो है वो कर लिया है। तो अब हम ये देखिए फ्रेंड्स इसको अच्छे से बिछाएंगे। ये थोड़ी जो लाइंस मैंने ड्रॉ की थी वो फीकी हो चुकी हैं, तो अब हम फिर उससे डार्क करेंगे थोड़ा जो मैंने पैटर्न बनाया था। यहाँ पे आप अपनी क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं, कोई सा भी जो आपको डिज़ाइन पसंद हो तो कोई सा भी बना सकते हैं। तो मुझे ये अच्छा लगा तो मैं ये बनाऊंगी। इससे बहुत भरा भरा सा हमारा shirt लगेगा नीचे से। और ये सिर्फ घेरे पे ही लेस लगती है क्योंकि ऊपर पे दुपट्टा आ जाता है, इसका दुपट्टा हैवी होता है तो ऊपर इसके वर्क करने की कोई ज़रूरत नहीं होती, ना ही गले पे लेस लगाने की कोई ज़रूरत होती है, ये घेरा ही हैवी होता है। अब हम दूसरी लेस लाइन पे लगाएंगे जो दूसरी लाइन हमने ड्रॉ की है। यहाँ से बिल्कुल उसके सामने से ही ये देखिए ऊपर भी मैंने एक लाइन ड्रॉ की है ताकि ये इक्वल लगे। ऊपर एक लाइन ड्रॉ करनी है हमें। तो सेम जैसे हमने पहली वाली लेस लगाई है वो हमने डबल लगाई थी, ये थोड़ी आसानी से लगेगी क्योंकि ये सिंगल है। तो ये जो कॉर्नर है इसको बहुत ही फिनिशिंग से हमें बनाना होगा क्योंकि फ्रंट पे ये नज़र आता है। तो ये देखिए कितने अच्छे से परफेक्ट ये कॉर्नर बना है। तो अब हम ये सिलाई यहाँ पे लगाएंगे।
तो अब यहाँ पे फिर से एक कॉर्नर बनेगा, इसको सेम वैसे ही हमें बनाना है जैसे उधर का है। अच्छे से ध्यान रखते हुए बिल्कुल इक्वल करते हुए ये कॉर्नर हमें बनाना है। तो बस अब ये सिलाई सीधी हमें ऐसे ही कंप्लीट कर देनी है। इसके ऊपर भी डबल सिलाई लगेगी क्योंकि ये चौड़ा गोटा है, एक सिलाई से कवर अप नहीं होगा। तो अब हमें कट करना है और बिल्कुल जो हमारी लाइन हमने ड्रॉ की हुई है वहाँ तक ही इसको बिल्कुल, ये देखिए इसके सामने ही होना चाहिए, वहाँ पे इसको अंदर की ओर थोड़ा फोल्ड करके बंद कर देना है। अब हम यहाँ से सिलाई को इधर की ओर घुमाएंगे तो ये डबल सिलाई लगा के इसको हम फिनिशिंग देंगे। ये देखिए, तो सेम ऐसे ही अंदर की ओर, ये देखिए, ये मैं आपको पिन्स लगा के दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे इसका कॉर्नर बनेगा, यहाँ पे दूसरा कॉर्नर बनेगा और यहाँ से ये बंद हो जाएगा। ठीक है, तो दो सिलाइयाँ लगाते हुए इसको भी हम अटैच कर लेंगे। तो ये ऑल ओवर सारा मैंने अटैच कर लिया है। तो अब फ्रेंड्स ये देखिए, ये भी गोटा पट्टी की ही बनी होती है। हमारे punjabi में तो इसको टिक्कियाँ बोलते हैं, अगर आपको लेनी है तो इसको आप कैसे भी करके लगाएं कि ये अच्छा सा डिज़ाइन बन जाए और हैवी लगे लुक। तो जैसे भी आपको अच्छा लगता है इनको अच्छे से सुई धागे से ये अटैच होंगी, तो वो तो मुझे दिखाने की ज़रूरत नहीं है। इसको गोलाई में सुई धागे से हम गोल्डन धागे से ही अटैच कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बन के रेडी हो चुका है shirt. मैंने टिक्कियाँ अपने जैसे मुझे अच्छा लगा वैसे डिज़ाइन क्रिएट किया है। तो होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो ये मैंने आपकी डिमांड पे ही बनाई है। तो इसके घाघरे की और दुपट्टे की वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आई बटन में भी उनका लिंक मिल जाएगा। ये मैंने पहले ही अपलोड कर दी हुई है। बहुत प्यार मिला है मेरी घाघरे की वीडियो को और दुपट्टे की, तो इसलिए मैंने आपके लिए ये shirt भी क्रिएट की है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल में आपको ऐसी बहुत सी यूज़फुल वीडियोस जैसे कि ब्यूटी एंड stitching से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेंगी। तो ऐसा बहुत कुछ सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए जिससे हमें मोटिवेशन मिलती है और आगे भी मैं अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए बनाऊं। तो bye bye friends, take care, मिलते हैं अगली वीडियो में।